नमस्ते छात्रों, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में चंद्रगुप्त द्वितीय अर्थात चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की उपलब्धियों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो इससे पहले वाले वीडियो में हमने चंद्रगुप्त द्वितीय का शासन प्रबंध, चंद्रगुप्त द्वितीय कौन था, उसके वाकाटकों के साथ संबंध, उसका विद्या प्रेम, ठीक है, और चंद्रगुप्त द्वितीय के सिक्के, इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ चुके हैं। तो आप प्ले लिस्ट में गुप्तकाल में जाके और ये सब वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य की उपलब्धियाँ। मेहरौली लेख की पंक्तियों का अध्ययन करने के बाद हमें चंद्र नामक शासक की निम्नलिखित उपलब्धियों का पता चलता है। बंगाल के युद्ध क्षेत्र में उसने शत्रुओं के एक संघ को पराजित किया था। सिंधु के सातों मुखों को पार कर उसने बाहिल बाहिलिकों को जीता था। दक्षिण भारत में उसकी ख्याति फैली हुई थी। वह भगवान विष्णु का परम भक्त था। समुद्रगुप्त के प्रयाग अभिलेख से पता चलता है कि उसने चंद्रवर्मा को हराकर बंगाल का पश्चिमी भाग, जहां बाकुंडा बांकुड़ा जिला स्थित है, जीत लिया था। कुमार गुप्त प्रथम के लेखों से पता चलता है कि उत्तरी बंगाल पर भी उसका अधिकार था और यहाँ पुण्ड्रवर्धन गुप्तों का एक प्रांत अर्थात भुक्ति था। उत्तरी बंगाल का क्षेत्र चंद्रगुप्त ने ही जीतकर गुप्त साम्राज्य में मिलाया था। समुद्रगुप्त के समय गुप्तों की पूर्वी तथा उत्तरी पूर्वी सीमाओं पर पांच राज्य थे। कौन कौन से थे पांच राज्य? समतट, डवाक, कामरूप, कर्त्तृपुर और नेपाल। इन पांच राज्यों ने चंद्रगुप्त द्वितीय की दीनता मान ली थी। चंद्रगुप्त द्वितीय की दीनता इन पांच राज्यों ने मान ली थी। बाह्लिक शब्द का अर्थ बल्क अर्थात बैक्टीरिया से है। यह बैक्टीरिया बैक्टीरिया देश नहीं अपितु प्राचीन काल में पंजाब की व्यास नदी के आसपास का क्षेत्र था जो बाह्लिक नाम से प्रसिद्ध था। मेहरौली लेख के बाह्लिक का तात्पर्य परवर्ती कुषाणों से है जो गुप्तों के समय में पंजाब में निवास करते थे। समुद्रगुप्त को उन्होंने अपना राजा मान लिया था। रामगुप्त के काल में शकों के साथ ही साथ उन्होंने भी अपने को स्वतंत्र कर दिया। चंद्रगुप्त ने शकों का उन्मूलन करने के बाद पंजाब में जाकर कुषाणों को भी परास्त किया और इसी को बाह्लिक विजय की संज्ञा दी गई थी। चंद्रगुप्त द्वितीय की प्रसिद्धि दक्षिण भारत में भी पर्याप्त रूप से फैली हुई थी। दक्षिण के वाकाटक एवं कदम कुलों में अपना वैवाहिक संबंध स्थापित कर उसने उन्हें अपने प्रभाव क्षेत्र में कर लिया था। उसकी पुत्री प्रभावती गुप्ता के शासनकाल में तो वाकाटक लोग पूर्णतया गुप्तों के प्रभाव में आ गए थे। भोज के ग्रंथ श्रृंगारप्रकाश से पता चलता है कि चंद्रगुप्त ने कालिदास को अपना राजदूत बनाकर कुंतलनरेश काकुत्सवर्मा के दरबार में भेजा था। और कालिदास के बारे में हम पहले काफी कुछ पढ़ चुके हैं।
कालिदास ने लौटकर यह सूचना दी कि कुंतल नरेश अपना राज्य भार चंद्रगुप्त के ऊपर सौंपकर मुक्त होकर भोग विलास में लीन है। क्षेमेन्द्र ने कालिदास द्वारा विरचित एक श्लोक का उदाहरण दिया है, जिससे लगता है कि कुंतल प्रदेश का शासन वस्तुतः चंद्रगुप्त ही चलाता था। मेहरौली लेख के रचयिता ने काव्यात्मक ढंग से यह लिखा है कि चंद्र के प्रताप के सौरभ से दक्षिण के समुद्र तट आज भी सुवासित हो रहे हैं। मेहरौली लेख की अन्य विशेषताओं के अनुसार चंद्रगुप्त ने अपने बाहुबल द्वारा अपना राज्य प्राप्त किया। उसने चिरकाल तक शासन किया। वह भगवान विष्णु का महान भक्त था। गुप्त राज्य को शकों से मुक्त करवाया। चंद्रगुप्त ने 375 ईस्वी से 415 ईस्वी तक अर्थात 40 वर्षों तक शासन किया। चंद्रगुप्त की सर्वाधिक प्रिय उपाधि परमभागवत थी। ऐसा प्रतीत होता है कि चंद्रगुप्त द्वितीय की मृत्यु के बाद उसके पुत्र कुमारगुप्त प्रथम ने अपने पिता की स्मृति में मेहरौली के लोहा स्तंभ के लेख को उत्कीर्ण करवाया था। मेहरौली के लेख में चंद्रगुप्त के नाम का केवल चंद्र ही प्रयुक्त किया गया है। चंद्रगुप्त की कुछ मुद्राओं पर भी केवल चंद्र नाम ही प्राप्त होता है। अतः मेहरौली लेख को चंद्रगुप्त द्वितीय का मानने में कोई भी संदेह नहीं होना चाहिए। अश्वमेघ यज्ञ वाराणसी के दक्षिण पूर्व में स्थित नगवा नामक ग्राम से प्राप्त एक पाषाण निर्मित अश्व पर चंद्रुगु चंद्रगु अंकित है, अर्थात ये अश्वमेघ यज्ञ चंद्रगुप्त सेकंड ने ही करवाया था। ठीक है, तो इस वीडियो में हमने चंद्रगुप्त द्वितीय की जो उपलब्धियां थी उनके बारे में जानकारी प्राप्त की। आगे भी हम आपको ऐसे ही इतिहास से संबंधित महत्वपूर्ण वीडियो दिखाएंगे, तो आप देखते रहें हमारे YouTube channel IndiaOldDays को।